Hero Splendor pace build कर रही है, आप देख सकते हैं। Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज है मेरे पास the Splendor plus BS6 model. तो हीरो की नई बाइक BS6 में जो आ चुकी है, बहुत सालों से कल्ट फॉलोइंग रखती है इंडिया में, बहुत ज़्यादा फेमस है ये कम्यूटर के कैटेगरी में। तो आज देखते हैं BS6 में Splendor what has on offer and क्या क्या चेंजेस आए हैं, क्या क्या इम्प्रूवमेंट्स हुए हैं बाइक में, एंड अभी भी ये एक कल्ट क्यों है इस कैटेगरी में, एक किंग की तरह इस कैटेगरी को ये रेन कर रही है। तो क्या क्या फीचर्स हैं, क्या क्या बाइक में एडवांटेजेस हैं, डिसएडवांटेजेस हैं, सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में। तो स्टार्ट कर लेते हैं वॉक अराउंड से। So starting with the front, आपको ज़्यादा कुछ चेंजेस देखने को नहीं मिलते हैं। अलॉय व्हील मिल जाते हैं, 18 इंचेस के हैं, जो सीएट सिक्योरा जूम के टायर्स आपको मिले हुए हैं। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फोक्स मिल जाते हैं। i3s की बैजिंग आप यहाँ पे देख सकते हैं, because this is the top model of Splendor plus. आपको और भी वेरिएंट्स मिल जाते हैं जिसमें i3s नहीं होता है, सेल्फ स्टार्ट नहीं होता है। इसमें सेल्फ स्टार्ट भी है, किक भी है एंड i3s भी है। तो this is the top model. And front की बात कर रहे थे तो यहाँ पे आपको हेलोजन हेडलाइट्स मिल जाते हैं, इंडिकेटर्स भी हेलोजन में ही है। एंड टायर साइज़ है 80 सेक्शन का, 80/100 सेक्शन। साइड लुक से बाइक बहुत ज़्यादा फ्रेश लग रही है because fresh stickering दी गई है बाइक को, बहुत सारे नए ग्राफिक्स मिल गए हैं, बहुत सारे न्यू कलर्स में भी आने लगी है। तो हीरो का बैजिंग आपको वहाँ पे देखने को मिल जाता है एंड स्प्लेंडर का जो बैजिंग है that is in 3D। i3s का बैजिंग आपको वहाँ पे देखने को मिल जाता है। इंजन की बात स्पेसिफिकेशंस बाद में करेंगे, पहले वॉक अराउंड। सो जो सीट है वो बिल्कुल सोफ़ा सीट है, ज़्यादा आपको स्पेस उतना ज़्यादा नहीं मिलता है, बट फ्लैट है, बहुत ज़्यादा फ्लैट सीट है ये, बहुत ज़्यादा वाइड भी नहीं है। तो आप पैर बहुत आराम से यहाँ पे नीचे रख सकते हैं एंड बाइक को कंट्रोल कर सकते हैं। Now rear की बात करें तो रियर में भी आपको यहाँ पे हेलोजन टेल लैंप मिल जाता है, हेलोजन इंडिकेटर मिल जाते हैं। जो एग्जॉस्ट है उसको थोड़ा सा मैट में फिनिश कर दिया गया है, मैट ब्लैक में फिनिश किया गया है। एंड हीट शील्ड जो है that is in chrome. Chrome की क्वालिटी बाइक में बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। ग्रैब रेल्स भी आप देख सकते हैं क्रोम फिनिश्ड है, तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी क्वालिटी है। यहाँ पे आप कुछ भी आराम से बांध सकते हैं, इतनी ज़्यादा यूजेबल है ये, इतनी ज़्यादा प्रैक्टिकल है। This bike is all about practicality because इस बाइक में आपको ऐसा कोई भी पार्ट नहीं मिलेगा जो यूज़फुल नहीं है। सो बाइक का वॉक अराउंड मैंने आपको दे दिया है एंड now हम लोग राइड करके इसकी बात कर लेंगे। सबसे पहले बात करें इंजन की, this is a 97.2 cc engine जो कि प्रोड्यूस कर लेता है 8 PS of power and 8 newton metres of torque.
So power and torque काफ़ी है बाइक में एक कम्यूटर के हिसाब से अगर इसकी कैटेगरी में देखा जाए तो। सीट की बात कर रहा था, the seat is sofa seat, बहुत ही अच्छी सीट है, बहुत ज़्यादा अच्छी कंफर्ट प्रोवाइड कर देती है। Now talking about the suspensions, बहुत अच्छी डैम्पिंग करी गई है इस मोटरसाइकिल में। सस्पेंशंस बाइक में बहुत अच्छे से ट्यून्ड है, पॉट होल्स को अच्छे से अब्जॉर्ब कर लेते हैं, बट बहुत ज़्यादा बड़ा पॉट होल आ जाता है तो बाइक में थोड़े से अंड्यूलेशंस आ जाते हैं। टायर्स की बात कर ले तो टायर्स स्किड बहुत ज़्यादा करते हैं इसके, बहुत ज़्यादा स्किनी टायर्स है, 80 सेक्शन के टायर्स हैं, तो वेट ग्रिप भी उतना ज़्यादा अच्छा प्रोवाइड नहीं करते हैं। एक बार ज़रा सा भगा लूँगा मैं। वाह, अच्छी ब्रेक्स है यार, अनएक्सपेक्टेड। जो रियर ब्रेक है उसमें आपको बहुत ज़्यादा अच्छी बाइट मिल जाती है, अच्छी स्टॉपिंग पावर है इसकी वेट के हिसाब से देखा जाए तो, एंड कैटेगरी वाइज भी बहुत अच्छे ब्रेक्स हैं। सामने वाला ब्रेक भी अच्छा परफॉर्म कर ले रहा है कैटेगरी में देखा जाए तो, because drum brake ही आपको मिलती है इस कैटेगरी में, आपको डिस्क नहीं मिलने वाला है। मीटर में आपको बहुत सारा कॉन्ट्रास्ट देखने को मिल जाएगा, बहुत सारे कलर्स हैं। एंड यहाँ पे आपको पूरा स्पीडोमीटर मिल जाता है, साइड स्टैंड इंडिकेटर यहाँ पे है, i3s का यहाँ पे आपको इंडिकेशन मिल जाता है, neutral, engine malfunction light, यहाँ पे आपको हाई बीम दिख जाता है, एंड फ्यूल गॉज आपको यहाँ मिल जाता है। That's it, इसके अलावा आपको कुछ नहीं मिलता है। यहाँ टर्न सिग्नल्स आपको देखने को मिल जाएंगे एंड इग्निशन यहाँ पे है। जो हैंडल है वो एक सिंगल पीस बार हैंडल है एंड जो क्रोम फिनिश इसमें की गई है बहुत ज़्यादा अच्छी की गई है। बाइक के मिरर्स बहुत ज़्यादा यूज़फुल हैं, अच्छा एक रियर व्यू प्रोवाइड कर देते हैं। हीरो स्प्लेंडर पेस बिल्ड कर रही है, आप देख सकते हैं। मैं अभी 50 के स्पीड में हूँ। वाह, considering the segment of this motorcycle बहुत ज़्यादा अच्छी परफॉर्म कर ले रही है। एंड जो इनिशियल पिकअप है बाइक का बहुत ज़्यादा अच्छा है। टॉप एंड आप इस बाइक से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते because ये हाईवेज़ के लिए नहीं बनी है, ये सिटी कम्यूट के लिए बनी है एंड डेली यूज़ के लिए बनी हुई है। सो ये बाइक उस क्राइटेरिया को बहुत ज़्यादा अच्छे से फुलफिल कर देती है। एंड माइलेज की बात करें तो आपको 70 to 75 का माइलेज मिल जाएगा। 9.8 लीटर्स का टैंक है, बाइक बहुत ही ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंट है। डेफिनेटली ये बाइक इसलिए सेल कर रही है because बहुत ज़्यादा रोबस्ट बाइक है, बहुत ज़्यादा मजबूत है। आप इसको कितना भी रफ यूज़ करें ये जवाब नहीं देने वाली। क्लच की बात करें तो बहुत ज़्यादा लाइट है, कोई भी एफर्ट आपको उतना ज़्यादा नहीं लगाना पड़ता है, तो बहुत ईजी हो जाती है बाइक राइड करने में। एंड गियर शिफ्ट्स की बात करें तो एकदम मक्खन, इतनी अच्छी गियर शिफ्ट्स हो रहे हैं कि मैं क्या बताऊं आपको। ज़रा सा टच करो एंड आपको फुट एंड टो वाला यहाँ पे शिफ्टर मिल जाता है तो बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल हो जाता है। ज़रा सा एफर्ट लगाने से ही up shifts and down shifts हो जा रहे हैं, तो बाइक में वैसी कोई दिक्कत नहीं है गियर शिफ्टिंग की। एंड फॉल्स न्यूट्रल का तो कोई सवाल ही नहीं उठता है, because इस बाइक में न्यूट्रल सबसे आखिर में आता है। आप डाउन शिफ्ट करते रहिए एंड न्यूट्रल हो जाएगी बाइक। Now stability की बात कर लेते हैं। स्टेबिलिटी अच्छी खासी है स्लो स्पीड्स में, बट 70 के अबव आपको कोई स्टेबिलिटी नहीं मिलने वाली है इस मोटरसाइकिल से। So this is the rear brake जो कि स्किड कर चुका है, आपने आवाज़ सुन ली होगी। एंड फ्रंट ब्रेक चेक करते हैं, ठीक ठाक बाइट है, उतनी भी ज़्यादा अच्छी नहीं है, ठीक ठाक बाइट है। बाइक के वाइब्रेशंस की बात करें तो डेफिनेटली आपको हाई एंड में, टॉप एंड में वाइब्रेशंस मिलेंगे, लोअर एंड में आपको कोई वाइब्रेशंस नहीं मिलेंगे। ऐसा लग रहा है कि बाइक बिल्कुल बंद है। वाइब्रेशंस थोड़े से हैंडल बार पे हैं, हल्के से फुट पेग्स पे हैं। तो एक्सेलरेशन एंड ब्रेकिंग आपने देख ही लिया होगा कितनी अच्छी है। मैं इस बाइक को वहीं राइड कर रहा हूँ जहाँ राइड करने के लिए ये बाइक बनी हुई है। बाइक के डिज़ाइन की बात करें तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी डिज़ाइन है। ऐसा कोई पार्ट नहीं है जिसको आप फैंसी कह सकते हैं या जो अनयूजेबल है इस मोटरसाइकिल में। जितने भी पार्ट्स इस मोटरसाइकिल में लगे हुए हैं सब कुछ बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। बाइक के प्रोज़ की बात करें तो यार माइलेज बहुत ज़्यादा अच्छी देती है, इजी टू मेंटेन है एंड इसके पार्ट्स भी बहुत ज़्यादा चीप आते हैं। टाइम से बाइक बिक रही है तो सारे के सारे पार्ट्स अवेलेबल भी हो जाते हैं। एंड BS6 compliant है तो अब आपको एमिशंस के भी उतने ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है। कॉन्स की बात करें तो आपको बहुत ज़्यादा स्किनी टायर्स मिल जाते हैं, ब्रेकिंग उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। पेंट क्वालिटी बात करें, फिट एंड फिनिश की बात करें तो बहुत ज़्यादा अच्छी पेंट क्वालिटी है। यहाँ पे थोड़ी सी ग्लिटरी फिनिश दी गई है बाइक को, सिल्वर में है with green stickers, neon type के स्टिकर्स है तो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहे हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं। एंड स्प्लेंडर में अभी बहुत ज़्यादा कलर ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, तो आपको जो भी पसंद है आप उसमें से पिक कर सकते हैं। फिट एंड फिनिश की बात करें तो पैनल गैप्स आपको नहीं मिलेंगे, यहाँ पे बिल्कुल भी गैप नहीं है, कोई भी आवाज़ नहीं है अनवांटेड। बट थोड़ा सा यहाँ पे बाइक ओपन लगती है इस जगह पे। ये बाइक बिल्कुल एक बेयर बोन बाइक है, इसमें कोई भी अनवांटेड चीज़ें नहीं है। एंड इस जगह पे आपको छोटा सा बॉक्स मिल जाता है जिसमें आपको टूल किट एंड मेडिकेट आपको मिल जाता है। Then i3s का बटन आप यहाँ पे देख सकते हैं, सेल्फ स्टार्ट वगैरह, हाई बीम लो बीम सब कुछ यहाँ पे है, इंडिकेटर्स, हॉर्न। स्विच गियर की फिट एंड फिनिश की बात करें तो ठीक ठाक है, उतनी भी ज़्यादा अच्छी नहीं है, एवरेज क्वालिटी है। करें तो इस बाइक से आप कॉर्नर बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। सस्पेंशन आपको बैकअप दे देंगे, बट इसके टायर्स है इतने ज़्यादा स्किनी है कि आप बैकअप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं इनके टायर्स से कि आप इसमें कॉर्नर करें।
एंड ट्रैफिक में इसको फ़िल्टर करना बहुत ज़्यादा ईजी है, बहुत ज़्यादा स्लिम बाइक है तो आप इसको बहुत अच्छे से फ़िल्टर कर सकते हैं। कहीं खाली जगह पे जाके मैं आपको इसका एग्जॉस्ट नोट दे देता हूँ एंड then इस व्लॉग को एंड करेंगे। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से फिल्टर हो जा रही है बाइक, हैंडलिंग बहुत ज़्यादा अच्छी है बाइक की। तो अब बात कर लेते हैं should you buy this motorcycle और नॉट. ये तो आपके बाप दादा ही बता पाएंगे कि आपको इस मोटरसाइकिल को ओन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। बाइक का हिस्ट्री इतना ज़्यादा अच्छा है कि आप इसको आराम से ट्रस्ट कर सकते हैं। जब भी आप इसको ख़रीदें एक सेटिस्फैक्शन आपको मिलता है कि ये बाइक 10 साल बाद भी कैसा परफॉर्म करेगी, आपसे कितना खर्चा मांगेगी, मेंटेनेंस क्या होने वाला है बाइक का। तो ये सब ध्यान में रखते हुए अगर आप मोटरसाइकिल ख़रीद रहे हैं, क्योंकि बहुत लोग होते हैं कि 2-2 साल में मोटरसाइकिल चेंज करते हैं, बट जो लोग स्प्लेंडर लेते हैं यार वो लोग बिल्कुल रगेड, बिल्कुल रफ यूज़ करने के लिए इस बाइक को लेते हैं। आप इसमें फैमिली को लेकर भी आराम से घूमने जा सकते हैं, बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है। आप सीटिंग पोस्चर मेरा देख सकते हैं कितना अपराइट में बैठा हुआ हूँ, फुटरेस्ट थोड़ा सा सामने की ओर है तो मेरे लेग्स भी बिल्कुल स्ट्रेट हैं, मैं बिल्कुल अपराइट बैठा हुआ हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस मोटरसाइकिल को आप डेफिनेटली ख़रीद सकते हैं। हीरो की रिलायबिलिटी है, हीरो की सर्विस भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। बाकी सब क्राइटेरिया अगर आपकी फुलफिल कर रही है तो definitely you should buy this motorcycle. बहुत सारे ऑप्शंस हैं बट इससे अच्छा ऑप्शन आपको नहीं मिलने वाला है इस सेगमेंट में, because ये ट्राइड एंड ट्रस्टेड प्रोडक्ट है यार। तो आप समझ सकते हैं रिलायबिलिटी एंड बाइक का जो ट्रस्ट वर्दीनेस है। तो इस जगह पे रुक के मैं आपको थोड़ा सा एग्जॉस्ट नोट दे देता हूँ बाइक का। या तो हम रुक गए हैं यहाँ पे। i3s को ऑफ कर लेते हैं वरना इंजन ऑफ हो जाएगा। i3s technology actually ये है कि अगर आप इसको ऑन करते हैं एंड then clutch को छोड़ देते हैं ट्रैफिक में तो बाइक बंद हो जाने वाली है। नाउ ये बंद होने वाली है थोड़ी देर में। सी तो बाइक अब बंद हो चुकी है। आप देख सकते हैं यहाँ पे i3s blink कर रहा है एंड जैसे ही मैं क्लच अब पकड़ूंगा तब बाइक स्टार्ट हो जाने वाली है। सो देखिए अब बाइक स्टार्ट हो गई है बिना मेरे सेल्फ लिए। एंड i3s को बंद करते हैं, एग्जॉस्ट नोट देना है आपको। सो हेलोजन हेडलाइट भी है, आपको एक बार दिखा देता हूँ। एग्जॉस्ट नोट, बाइक आइडल हो रही है इस वक्त। सो बहुत थ्रोटी एग्जॉस्ट नोट आ रहा है, बहुत सही है। कम्यूटर में कितना ज़्यादा एक्सपेक्ट कर सकते हैं आप, बट एग्जॉस्ट नोट बहुत अच्छा आ रहा है। सो बाइक के प्राइस की बात करें तो ये बाइक स्टार्ट होती है 63,000 एक्स शोरूम से एंड 69,000 तक जाती है अगर आप इसका टॉप मॉडल लेते हैं। ये जो मॉडल है this is the top model and इसका प्राइस है 69,220 एक्स शोरूम। ऑन रोड आते आते ये बाइक 82-83,000 तक आ जाती है। तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी ऑफरिंग है ये हीरो से।
तो इस व्लॉग को एंड करने का टाइम आ चुका है। मैंने बाइक के प्रोज एंड कॉन्स सब कुछ आपको बता दिए हैं। कैसा लगा व्लॉग कमेंट करके ज़रूर बताना। चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं अगले व्लॉग में। Till then ride safe, ride hard and bye bye.